दोस्तो ग्रंग्त वीर विनोध में लिखा है कि महारणा अमर सिंग के गद्धी पर बैठने के वक्त से ही तलवार से लड़ने की सिवाए बाकी सब काम मुलतवी रह गए बलकि यह तथ्यो उचित नहीं है दोस्तो ऐसा नहीं था कि महारणा अमर सिंग भीना सोचे समझे मुगलो पर तूट पड़े बलकि इसके साथ महारणा अमर सिंग ने मिवार में जो सुधार किये वह वाके ही सरहानिय है 1582 में शुरू हुए विजय अभियान के बाद मिवार ने कभी पराजय का मुहु नहीं दिखा चितोडगड और मांडलगड को छोड समस्त मिवार में मिवारी पता का लहरा रही थी दोस्तो 1588 से 1577 के बीच मिवार में कोई बड़ी लड़ाई भी नहीं हुई थी महरना प्रताप ने इस समय का सुदुप्यों किया था मुगल थानों पर आक्रमन सुरत की छाउनी और मालवा पर आक्रमन करके मिवार ने अच्छी संपदा हासिल की थी इसका नतीजा यह हुआ कि जब महरना अमर सिंग का राज्य भिशेक हुआ तो मिवार की सैना में सैक्ड़ो हा थी 16,000 घुड सवार और 40,000 पैदल सैनिक थे महरना अमर सिंग ने अपनी सैना का संचालन बहुत अच्छे से किया मिवार के दुर्गों के जगह जगह पर मिवारी सैना तैनात थी दोस्तो जब महरना अमर सिंग का राज्य भिशेक हुआ उस समय उनकी उम्र 37 वर्ष थी पिछले कई वर्षों से मिवार में उत्र अधिकार का यूध चल रहा था जो महरना अमर सिंग के समय नहीं हुआ उनके किसी भी भाई ने गद्दी का दावा नहीं किया था समय मिवार के थानों को सुद्रिट किया उदैपूर महलों की मुरम्मत करवाई उजडे हुए कस्बे और सायरा नामक गाउं को फिर से बसाया अमर सिंग जी ने सामंतों को दो भागों में विवाजित किया उम्राव और सरदार महरना अमर सिंग ने यहो परंपरा भी तोड़ दी कि सामंत की जागीर हमेशा उसकी ही रहेंगी महरना अमर सिंग ने जागीरों को वंच परंपरा के अनुसार ना देकर योग्यता के आधार पर दी मिवाड के वेंगू रतंगड बेदला दिलवाडा और बदनौरादी जो महरना ने एक सामंत से लेकर दूसरे सामंत को दिये थे महरना ने भीलों के साथ भी अच्छे संबंद रखे थे राना पूंजा अब तक व्रिद हो चुके थे भील सेना का नित्रत्व उस समय उनके पुत्र राना रामा ने किया